आप सबों को सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज का दिन बहुत ही स्पेशल है। आज का जो ये दिन है 26 जनवरी, हम इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं और रेप्लिकेट कर रहे हैं 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन हम रिपब्लिक बने थे। 26 जनवरी 1950 ये डेट एज एन Indian हमारे लिए बहुत स्पेशल है। करीब 200 वर्षों की गुलामी के बाद हमने एक नए युग में अपना कदम रखा था। हमने अपने आप को रिपब्लिक डिक्लेयर किया था। ये वो डेट है जिस दिन हमने पूरे दुनिया में अपनी कंट्री को सॉवरेन डिक्लेयर कर दिया था। हमने यह भी डिक्लेयर किया कि इंडियंस के ऊपर जो भी Governance या रूल रेगुलेशन होगा वो इंडियंस के द्वारा होगा और इंडियंस के लिए होगा। कोई भी सात समुंदर पार बैठा राजा या रानी हमारा नेता नहीं है, हमारा अध्यक्ष नहीं है। ये डेट हमें उन हीरोज, उन लीडर्स की भी याद दिलाता है जिन्होंने इस डे के लिए एक सपना देखा था और अपने ड्रीम को रियलिटी में बदलने के लिए उन्होंने अपने सब कुछ न्योछावर कर दिए, अपना सब कुछ कंट्री के लिए सेक्रीफाइस कर दिया। 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, उस समय उन लीडर्स के पास बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेस थे, बहुत सारे नए चैलेंजेस निकल कर आ रहे थे। उन चैलेंजेस को देखते हुए ये बहुत आसान होता उनके लिए कि वो किसी तानाशाही या मिलिट्री रूल या किसी भी तरह का शासन को अपना लेते, लेकिन उन्होंने सबसे कठिन रास्ता चुना। उन्होंने देश को रिपब्लिक बनाया, एक डेमोक्रेसी बनाया। दैट्स वाई हम उनको भी नमन करते हैं और यही कारण है कि हम अपने लीडर्स को केवल नेता नहीं बल्कि महानायक या महापुरुष कहते हैं।